नमस्टे भारत, नमस्टे किशान, मैं गणेश किशान, आज हूँ शिरपूर के पास सिंगावे करके गाउं, आज सारे भारत वाचियों को मेरी तरफ से गनतंत्र दीवस की हर्देख शुब गाम है, आज 26 जनुवरी 2022 आज यहां पर किशान पाच्छाला का आज़न किया गया है, किशान मित्र भी है और बंदरम भाया भी यह साथ में, आज किशान से शिर्शान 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 है, आज जो आज अजया है। बैगीं अंधर में लगा रहा है। उन्होंने उत्ती लिए ओन से बाओडर पर लगाने को, जो कास्तकार की यह हो मंगा रेखे है। अज़ आश्य अपने हिसाब से मंगा सबनेगे। यह रेवा पलस वलस शेटपे गया है? शर्वमायर शेक्तरी बंदल नो जेवा किसान पाट चाहला चे अर उस्तापक किसान बर्णाम भाई यह अपला नीचे नेवजन तक करताता जेचे जैंचे मार पाद रोपई जेता के आनि कुना कैचे साथे अपलेला सिट्में नहीं जेता जेता है एक पूरन चेन प्रिबिटे जैने प्राइट निचे पत पत अपन आपलेला फट्में जेता चेंजिए कंते पत लिया में आपलेला सुभाइट जेता प्राइद करते प्रणा नार्माद केन पत जली जेता जैंचे प्रफ्टापली बाग्ते हैं अश्य गाव जर गेंड हो तो स्टील तर्थे मंजे माल अलकार आओ भारी लाओ ते त्याल पूर ते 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 मार पर आपले आप मार्गों सिंगावा गाव है एक पार साल से भी क्याला स्टार्ट किया है लेकिन एक से कर्स्टकार शूपर ड कि अपना चोप्रतालुक में याना आड़ है याना इसा भी है यहां ना वैसा ही चाहिए क्या हम गाओं के किसा निखटे होकर एक दिसा में खेती कर सकते हैं क्या और हम व्यापारियों को अपने शेत्र में अट्रेक्ट कर सकते हैं तो तो फिर हमारी प्रोग्रेस हो नहीं है तो अभी मैं कावी सारी मीटिंगे लेकर आ रहा हूं दो दिन से मतलब मेरी 10 से 11 मिटिंग हुई है अभी रात में हिंगनी में था मैं 11 बजे भासे निक्तोर कर आईगी उसके पहले दिन किसान अभी लॉकडाउन के बाद ना कुछ गडबड़े हुई है कि माल उठना और बिकना और रेट का फर्क इतना ज्यादा आ गया है जिसे आज का रेट साइद धियां पर भी आप मुझे बताऊगे तो तीन रुपे का भी है और तेरा रुपे का भी है महराष्ट में आज 26 जनवरी को इतना फर्क है पहले फर्क क्या आता था इतीन रुपे है तो पांच रुपे या तेरा रुपे है तो दस रुपे दो तीन रुपे का फरख लुए अभी 10 रुपे का फर र understood system तो बदले हैं तो हम किसानों को भी अपने तोर तरीक फोड़े से बदलाव करना पड अभी तक जो पैटरं थे जो मैंने समझा या गाओं गाओं जो किसान मुझे बुला रहे जाहा मैं पोछ रहूं चीन तो काफी सारे किसानों की 시청 से तो हम ले रहें हैं कि है क्या दिक्कते और क्या होना चाहिए तो मुख्य दिक्कते मुझे तापती बैल्ड पर लगती है जो मैंने सुना है बाकि आप लोग मुझे बताइएगा चर्खा करपा सिगट होगा यह में समझ्या है और जो माल लोडिंग करते हैं जैसे अन्ना आपके हैं से लोडिंग वह निकलेगा ऐसा होता है जिस गाड़ी में पग जाता है उस गाड़ी में फिर आगे से में यह मल्ले से वाल अगली बार लेना नहीं आग अप किसान को ऐसा लगता है कि मेरे हां बंगीुज़ा बहुत सुंदर है फल नहीं होना चहिए है ओब आज के रेटों की में बात करूं तो अभी यावल में अपनी दो-तीन गाडिया जो कटी वो तो साढ़े-दस रुठे के ऊपर नीचे गड़्िक्तों साढ़े.. तो अगल मिला करके लाइश का भीर इंट बीविये कुन發現 है। तो सिंगाओं के किसानों को पहले समझना पड़ेगा कि क्या हम इखटे होकर एक जैसी गाइडलाइन पर खेती कर सकते हैं क्या मुद्दे बहुत सारे हैं सभी मुद्दों को अगर हमें पैसा चाहिए तो एक एक को टच करना पड़ेगा और अन्ना जैसे व्यापारी जो अप हम किसान अभी गाइडलाइन कहां से ले रहे हैं जिसने पोद दिया वहां से या जिसने खाद बेचा वहां से हमाने पर गाइडलाइन का मापधंड क्या het j आपको 1260 चाहिए यूडिया डिएपी चाहिए आप परची लेके आया तो उन्होंने दे दिया कभी चूख हो गई क्यार मेरे यह इस फंगस से दवई यह फंगस की दवई से रुका नहीं तो दूसरी दवई दे दो तो वह दूसरी कंपनी की दवई दे देंगे वह आपके ब माल लोड कर रहा है वह बताएंगे फिडवेग कि इस गाओं से गाडियां जो पिछली पांच गई उनमें कौन से बगीची की फेल हुई कौन से बगीची की पास हुई और अगली गाडी में क्या इस गाओं में सुधार होना है अब हमें लोकडाउन के बाद यह समझना समझ जाएंगे जिन गाओं के किसान इसको पकड़ लेंगे तुरंत आगे बढ़ जाएंगे हमने अभी पिछले दो सप्ता से नर्मदा बेल्ड पर बढ़वानी मध्यप्रदेश मैं यहां से डेड़ सो किलोमेटर पर बढ़वानी के पास रहता हूं तलुन करके गाओं है महां पर हमारा टिशू कल्चर का लेब है रेवा का यह अपने हैं से आया है तो हम अभी 2021 से थोड़े से साइज बढ़ाया है फोधा गाइडलाइन दो चीज हम दे रहे थे अब माल खरीदी का भी कांश कालू कर गया है एक्ट्यल में जब पहला लॉकडाउन लगा तो बहुत ज्यादा गडबडवी दूसरे लॉकडाउन में तो थोड़ा थोड़ा माल निकला लेकिन अब तीसरी वेव वापस आ गई है फिर वैसे ही आसार है तीसरी वेव के साथ-साथ एक्षपोर्ट बंद हो गया था दो महिने के लिए अभी रेट जो अन्ना डाउन हुआ एक्षपोर्ट बंद हुआ डेड़ महीने दो महीने के लिए इसलिए तो रेट इतना बाटम पर आगया हुआ क्या था इसे यह तापती बेल्ट जो है न हम जहां खड़े हैं बुरानपूर से लेकर नंदुरबार तक यह जो 200 किलोमेटर की पेरिफेरी है यहां पर केला पि जो जादा पैसा देते हैं अच्छे व्यापारी से मतलब मेरा सुद्ध लाइन में जो जादा पैसे दे करके माल खरीदे वह यहां टिकते नहीं केला सो साल से लग रहा है महराश्ण में बात करें केला सबसे ज्यादा कहां पर है तो जलगाओं का नाम सबसे पहले आएगा तो तापती बेल्ट का नाम आएगा जिसमें जलगाओं मतलब बुरानपूर भी आगया नंदुरवार भी आगया यह ट्रेक आगया जब इतने साल से हम केला लगा रहे हैं अच्छा व्यापारी जो ज्यादा पैसे देने वाला वह यहां नहीं है वो का हैं तेमुर्णी में वो सोलापूर में है वो आन्द्रा में है जहां कम केला लगता है और जो कुछ समय बाद लगाना चालू है वहां के तेमुर्णी का तो तालाब बना उसके बाद लगाना चालू है तापती महिया गया है तो बात छोटी सी है समझ नहीं कि तो हम अगर एक साथ हो करके एक दि पारी ऐसे हैं जो जुड़े हुए हैं कि बल्राम भई आपकी जहां गाइड लेंग जा रही है अब हमको वहां से माल काटना है क्योंकि जहां 37 खेती वाला प्लोट जाता है माल जहां जाता है 37 खेती वाला वहां पर सीगाटों का चर्खा करपा इनकी कंडिशन कम रहती है पंद्रा पर्शन बचन कम जाएगा वह कान इधर से पकड़ना है एक रुपया ज्यादा मिला लेकिन आपके जेब में कितना आया मुद्धा तो वह है एक तो गोर से समझने वाली बात है मैं पक्षय में हूँ क्वालिटी बनाने के सुप जतना पईसा अभी कल रात की बात है हम हिंगने में बैठे थे हैं और मैं मिटिंग लेता हो तो मेरा फ़ोन फ़एलेंड फिर कर लेता हो उस भाई ने आंद्रा से गाड़ी बने 11 रुपे किलो की ठीक है बॉक्स पेकिंग में अब आंद्रा से जम्मू कस्मिर जाना पांच से छे दिन की मंडी है कि बिश्टन का ट्राला छे दिन की ट्रेवलिंग में वहां जम्मू कस्मिर पहुच रहा है बोक्स में अब वो कोई ऐसे बगीचे से गाड़ी बना दी कि बीश्टन में से छे से साट टन माल वो ऐसा भाजी हो गया सड़ गया वह भाही ने मुझे फोटो भी भेजे आडियो बेजे जितने किसान मेरे वीडियो देखते ना इस से जदा व्यापारी मेरे वीडियो देखते कि बलरा माई किदर के बड्डिया कहल रहा है हुट उनका रात को फोन आया मैंने खल देवुर वाला वीडियो डाला हुट वहां एक ही गाउ में आप लोग सब मिलकर जाहिए में सत्तर अजार पोदे लगे रवाप्लस के अहीं कि यंद ये इस टेल अच्छी है ये जो पॉय लगाया है साद Dubai पांच डबल डृप ये इल अच्छी है संपूर नहीं है किकल किसान के हीत में नहीं है है ये किस के हिद में मेरे हिद मेया थो पोधा बेचना पहले में खर्चा हुआ दूसरे में बच्चत आई और दूसरा आपका अगर सही नी बना तो उस में बच्चत आई नी और उसको निकालने में फिर पैसा लगा क्योंकि केला लगाते समय हमें 25-26 अजार रुपे लग रहे एकड के और केला निकालते समय भी हमें 25-26 आजार तो हम जिस दिन केला खाली करें हैं उस दिन लगना जे, लेते हैं दो कटिंग इस से ज्यादा लेते नहीं, एक और सुन्दर बात बताओ अन्ना में, चार दिन पहले अब बामणपुरी में मिटिंग हुई, खिसानों ने थाई किया, एक ही कटिंग लेंगे, पिलबाग एक बार लगाओ, अब आपने ओधा लगाते समय 25,000, निकालने को 25,000, पहले तो आपके जैन में 50,000 चाहिए, अब बाद में दूसरी बात करेंगे, कि खिलाओगे के, उससे माल लोगे क्या, तो जीस किसान के पास, अगर ये विवस्ता नहीं है, मतलब वो केले की कबड़ी से बाहर हो गया, पहली सुरुवाद, दूसरी सुरुवाद, जिसके टीशू कल्चर लेव है, वो इसका बट्टी में सबसे आगे है, वो इस गाइडलाइन को वो लेगा सबसे बेस्ट है, क्यों हर साल आपके गाओं में मुझे पोधा नाया भेजना है, तो ये सुन्दरव है, हम यहां भी देखे तो पुरा चोड़ा है, और यहां से वहां तक पूरी नजर जाती है, जर्कीन सब ने पहिन के रखी, फिर भी थोड़ी-थोड़ी हल्की जुर्री लग रही न, हवा, ठंडी, तो रात को तीन बज़े से लेकर, सुबे छे बज़े तक, जो सीत लहर चलती है, जो चमड़ी को बर्फ बना देती है, पत्ते को जो बर्फ बना देती है, तो वो यहां से घुसरा वहां निकल रहा है, यह चोड़े ग्राब में, तो आपके पत्तों को आपके फल को चिलिंग इंजरी से बचाएगा, वो, कि एक दम थंड़ा है, तो रेट मिलेग आपार प्रणा केसे देखो यह रेड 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 चालू हो गया यह जो थोड़ा सा अगया आज नहीं लेकिन उसने दस तक देना चालू कर दिया यह जो डॉट डॉट बने हैं आई नहीं है आने की सुर्वात हो गई तो हमें कीन बातों पर ध्यान देना पड़ेगा रेट ज्यादा देने वाले को चाहिए क्या व्यापारी जब खेत में जाता है तो वो कुछ पेरामीटर लेके जाता है मैंने सारी मेरी मीटिंगों का अन्ना शेडूली बदल दिया अगर आपने व्यापारी की लाइने नहीं समझी तो आप केला मत लगाओ क्योंकि बेचते समय आपको रोना है केला पहले दिन से हमारे खेत में लग रहा है तो व्यापारी को चाहिए क्या जो बेस्ट रेट देगा वो मनस्तिती लेकर के आगे बढ़ो वो किस कंपनी का है छो अब इसमें पंजे अगर गिनेंगे हम एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ नौ पंजे नीचे का डंडा भी लंबा ये ठीक बात है ये रिवा प्लस की खासियत है कि नीचे तक डंडा मोटा आता है अब जिस दिन माल कटेगा उस दिन पत्ते नौ होना चाहिए आज पत्ते ज्यादा एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस ग्यारा है लेकिन अभी इसको कटने में और सहांट दीने तो अब नया पत्ता तो आने वाला नहीं है नया पत्ता आएगा नहीं हर पत्ते थोड़े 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 रिवस हो तो इसको भरने तक और फिर अगर हमारे शेत्र में चर्खा करफा है तो यह जैसे पत्ते के ऊपर वो दीच में धब्बा आया फंदस आगी है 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 उतने पोधे पर पत्ते होना चलिए अब बहुत सारे किसानों को भ्रहनती हो जाती है कि मेरे गाओं में केला काफी समय से लग रहा है इसा तो यहां तो बीमारिया आईजगी, फ्रुब मैं भ्रहनती बोल रहा हूं मतलब उसका हिलाज है इसा, वह भ्रहनती है हम एसी खेती कर सकते हैं कि हमारे खेत में कुछ बिमारिया या दो नहीं है बीना कम दवई डाले या बिना दवई ड़ू आप क्या करना चाहिए अफयल हो कुछ किसाणों के जाओ एक विजिट करो, एक ही गाओं में 70,000 पोदे हैं और 100 परशन बलराम को उन्होंने खेत में उतार दिया है, उस आदमी से परशान भाई है, मेरी एक बार भी मुलाकात नहीं हुई, चीज को समझना, उन्होंने मेरे यूट्यूब के सारे वीडियो देखे हैं, आप लोग बाकी और देखते हैं हैं, तो उस आदमी ने एक बार भी मेरे से फोन पर बात नहीं करी, मुलाकात नहीं करी, 35,000 तो उसने खुद ने खेत में लगा है, एक आदमी के, और बाकी गाओं में 35,000 उनके मित्रों ने लगा है, टोटल 70,000 रोप, रेवा का ही पोदा है, बिना मि केवल जो आफिस से पर्चा गया, उस पर्चे को फालो किया, गणेज भाई से थोड़ा सा संपर्क रखा, आज की तारीक में, ये भी रेवा का है, लेकिन इससे 50% आगे है पलाई, 50% ये भी सांद भाई 5 पे है, वो पांच भाई 7 पे है, पांच भाई 7 पे है, पांच हाँ, ये नहीं चाहिए चोड़ा, इसको क्या करना है, ये चोड़ा होना ने चाहिए, रोप से रोप साथ, तो दो फाइदे क्या होगे, अभी ये पांच है, उसमें जगार खतम हो गया, आप कहां रखो गया, और ये पांच है, तो आपको हवा को अंदर भेजने की जगार खतम कर दी, और ये साथ हो गया, तो आप नया बच्चा रख सकते हो, तो टाइम टेबल पे ले सकते हो, इसा लेट रखेंगे, अभी आपको सब काटना पड़ रहा है, क्यों, जगा ही नहीं, ये काटना हमारी मजबूरी ही, क्योंकि हमारा ग्राफ वेसा लगा लिया हमने, ये ठंडी आ रही है, आना नहीं चाहिए, जिस दिन रोप खेत में आए, उसके पहले खेत की बाउंडरी पर गन्ना घास होना चाहिए, पूरी बाउंडरी पर गन्ना घास होना चाहिए, तो ये हलकी सी जुर्री खेत में आएगी नहीं, ऐसी छोटी छोटी सी बाते हैं, उ एक ही गाउं से हम यहीं पर सारी चर्चाएं कर ले यह जादा अच्छा है बैट के करना है चलो आओ फिर बीस मिनिट चर्चा करते हैं